मैं उपासना आज हम जोनार सिम्बल से हीलिंग करने जा रहे हैं सबसे पहले अपती दोनों हाथों को रब करें एक हाथ पर एक हाथ से सिम्बल नमबर वन चौकुरे बनाए और उसे शुन करें अब दूसरे हाथ से दूसरे हाथ पर सिम्बल बनाए चौकुरा और उसे शुन करें अब पहले हाथ से दूसरे हाथ पर दुबारा से चौकुरा सिम्बल बनाकर अपने हाथों को चार्ज करें इसी प्रक्रिया को दूसरे हाथ पर करें दोनों हाथों को चार्ज एवं शुद करने के बाद आसमान की तरफ अपनी हतेलियों को लेके जाएं और अपनी ईश्वर्च से प्रातना करें कि आप जो भी कारिय करनी जा रहे हैं उसमें आपको सफलता मिलें रेकी शक्ती का आवान करें और प्रातना करें कि वो आपके कारिय में आपको सफलता दें अब ब्रह्मान में सिम्बल नंबर थ्री हौन शाय जैसोनन बनाए और अपना संबन ब्रह्मान की उच्च शक्तियों के साथ स्थापिट करें अब आपका संबन ब्रह्मान की उच्च शक्तियों के साथ स्थापिट हो गया है अब अपनी विजुलाइजेशन में ब्रह्मान पर के वाता वर्ण को सिम्बल नंबर वन चौकुरे से शुद करें अब जोनार सिम्बल अपनी विजुलाइजेशन में बनाएं पांच से दस मिनट तक अपने दोनों हातों से ब्रह्मान को रेकी भेजें मन में भाव करते हुए कहें हेरे की शक्ती मुझे और मेरे परिवार के सभी लोगों को सारे पूर्व जनम के नकरात्मक कार्मिक बंधनों से मुक्ट करों हेरे की शक्ती मुझे और मेरे परिवार के सभी लोगों को सारे पूर्व जनम के नकरात्मक कार्मिक बंधनों से मुक्ट करों हेरे की शक्ती मुझे और मेरे परिवार के सभी लोगों को सारे पूर्व जनमों के नकरात्मक कार्मिक बंधनों से मुक्ट करों हमारे वर्टमान जीवन के हर पल को और भविश्य के हर शण को स्वस्त, संपन, सफल और सुरक्षित करों हमारे वर्टमान जीवन के हर पल को और भविश्य को हर शण को स्वस्त, संपन, सफल और सुरक्षित करों हमारे वर्टमान जीवन के हर पल को और भविश्य के हर शण को स्वस्थ, संपन, सफल और मुक्त करो सुरक्षित करो हे इश्वर ऐसा ही हो हे रेकी शक्तिया ऐसा ही हो सभी के भले के लिए लगातार उपचार के लिए मैं इस रेकी शक्ति को ब्रहमान में स्थापित करता हूँ अब अपने ईश्वर को और अपने गुरू को रेकी शक्तियों को धन्यवाद देते हुए अपने हेर्द्य चक्रप अपने दोनों हाथो को रखे और बोले संतुलित हो बैलेंस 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 अब अपनी दोनों हातों को रब करें और अपनी आखों से लगाएं और धीरे धीरे अपनी आखे खोलें तैंक यू, तैंक यू, तैंक यू झाल